आस लूचताओ, ब्रेट के इट्ली के बणा न सिखाऊंगी दें और इस ग्लास के साइटा से काट लूगी मैं एस रह से न सारे ब्रेट को काट लूगी यह मैंने सारे ब्रेट को काट लूगी है.. इस न वे पूर भी कामल संद है कर दें जाए इसको मैस्क कर दोगी ऑध यह मेरा अलू मैश हो गया है अब इसको मैं वेडी करूँगी एक डाने यहरुन मैने कढाय को तडादीया हैं हमें नहीं है मैं नहीं जola दालकी ऐख अब थोड़ा सो ऑईल को गरम होने देंगे अब तेल गरम हो गया इसमें मैं थोड़ा सो राई डाल दूंगी थोड़ा सा मेती निम्टी पक्षी एक छोटा सा अनियन अनियन थोड़ा सा हलका सा पिंक हो जाएगा इसमें मैं थोड़ी सी हल्दी डाल दूंगी थोड़ी सी इसमें हल्दी डाल दूंगी अब ये अपना आलू मैं इसमें डाल दूँगी इसमें डाल दूँगी स्वाद मसाद नमक थोड़ा सामर मसाला तोरा सद्दमालू मसाला मिक्स कर दिया है और गैस ओफ कर दिया है थोड़ा से धनिया राल दूँगी इस मसाले को एक बाउल में निकाल दूँगी अब में गैस अन कर लूँगी ताबा रख दूँगी इसके पर अब इसके उपर में थोड़ा सा घी डाल दूंगी थोड़ा सा राई डाल दूंगी अब इसमें थोड़ा मिठी नीम की पत्ती डाल दूंगी अब इसमें एक उपर एक ब्रेट डाल दूंगी आज को में थोड़ा दीमा कर लोंगी इसके उपर में थोड़ा सा आलो डाल दूंगी इसमें एक और ब्रेट लगा के सेक लोंगी अब ग्रेट को मैं थोड़ा साइट करके इसी तरह से फिर से मैं थोड़ा से तड़का बना दूंगी थोड़ा से घी पिलाई शिची नीम की पत्ती और इसके उपर में धीरे से पलट दूंगी तो थोड़ा से प्रिस्पी कर दूंगी यह में दोनों तरफ से प्रिस्पी हो चुका है अब मैं इसको प्लेट में निकाल लूंगी इसी तरह सारी इटली में बना लूंगी ब्रेटिटली रेडियो हो गई है मैंने इसको प्लेटिक कर लिया है मेरी वीडियो को देखने के लिए थैंक यू लाइक और सब्सक्राइब करिएगा शेयर करिएगा बाई बाई